हेलो दोस्तों, क्या आप जानते हैं दुनिया का 30 परसेंट इंटरनेट रूट जो है वो tata communication के नेटवर्क से जाता है। दोस्तों, tata communication लिस्टेड कंपनी है, इन्वेस्टर्स ने यहाँ पर पिछले कुछ महीनों में बहुत ज्यादा प्यार दिया है। आज हम इस वीडियो में tata communication के बारे में बताएंगे। HDFC mutual fund ने बहुत सारी Buying की है, वो हम बताएंगे। बहरीन से बहुत बड़ा न्यूज आया है, वो हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। और दोस्तों, फ्यूचर की जो टेक्नोलॉजीज है, जैसे आईओटी हुआ या फिर क्लाउड बेस्ड टेक्नोलॉजी हुआ, मोबिलिटी हुआ, इन सब में tata communication क्या कर रहा है वो सब चीज समझेंगे। दोस्तों, सबसे पहले HDFC के जो म्यूचुअल फंड्स हैं, बड़े म्यूचुअल फंड्स हैं, उनका जो पोर्टफोलियो है उसमें tata communication की एंट्री हुई है। देखिए, HDFC balanced advantage fund 0.55% जो एनएवी है वो tata communication की है, मतलब ये मार्च के महीने में ही उन्होंने खरीदा है। HDFC flexi cap fund जो कि पहले मल्टी कैप फंड हुआ करता था, तो ये देखिए 0.65% एनएवी है। फिर HDFC tax saver fund वो भी 0.54 और 0.71% है, जो लार्ज कैप फंड है HDFC का, HDFC top 100 fund. तो टोटल यहां पर आप देख सकते हैं ये टोटल मार्केट वैल्यू लाख में है, जो 500 करोड़ से ज्यादा की खरीदारी जो है वो इन चार फंड्स ने, जो HDFC के बड़े दिग्गज फंड है, उन्होंने मार्च के महीने में ही tata communication जो है वहां पर किया है। अब बहरीन दोस्तों मिडल ईस्ट में बड़ी कंट्री है और जो बहरीन है वहां पर अब इंटरनेट को लेकर एक tata communication के साथ जो उन्होंने करार किया है बहरीन, बहरीन इंटरनेट एक्सचेंज का, तो ये जो पार्टनरशिप है वो उन्होंने क्यों की है कि हाई स्पीड इंटरनेट कैसे मिडल ईस्ट में पहुंच सके। दोस्तों, मिडल ईस्ट की कंपनियों को भी ग्रो करना है, जैसे ओटीटी है, गेमिंग कंपनीज है, गवर्नमेंट्स है, तो उन सबको भी ग्रो करना है, पूरी दुनिया में ग्रो करना है, तो फिर फाइबर की जरूर-, जरूरत है, ऑप्टिक्स की जरूरत है, तो वहां पर tata communication एक बड़ा रोल निभाने वाला है। और ये नहीं है कि सिर्फ वो मिडल ईस्ट या भारत तक सीमित है, पूरी दुनिया में tata communication का बहुत ही फैला हुआ बिजनेस है। अब देखिए यहां पर जो फ्यूचरिस्टिक टेक्नोलॉजी है, जो हम भी न्यूज में सुनते रहते हैं, ये देखिए मोबिलिटी है, आईओटी, आईओटी मतलब इंफो, अ, इंटरनेट ऑफ थिंग्स जो है, कोलाबरेशन है, नेट फाउंड्री है, फिर क्लाउड एज सिक्योरिटी है, नेक्स्ट जेन सिक्योरिटी है, वॉइस, तो ये सब जो सर्विसेज है इन सब में इनोवेशन, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, इन सब की मदद tata communication ले रहा है। तो दोस्तों, हम लोग भी ऐसी कंपनीज को रिसर्च करते रहते हैं जो कि फ्यूचर में, जो कि क्योंकि बहुत सारी कम कंपनीज ही है जो कि लिस्टेड है, जो इन सब काम में बहुत ज्यादा एग्रेसिव है। तो tata communication आप देख सकते हैं भारत ही नहीं भारत के बाहर भी इन सब चीजों को लेकर काम कर रही है। अब देखिए भविष्य में कौन कौन से ट्रेंड्स जो है टोटल इंडस्ट्री में आएँगे। देखिए प्लेटफॉर्म इकोनॉमी आज सात में से जो दस में से सात कंपनियाँ है प्लेटफॉर्म इकोनॉमी, जैसे Facebook हो गया दोस्तों या फिर नेटफ्लिक्स हो गया, तो ये सब प्लेटफॉर्म कंपनीज हो गई। भारत में जैसे इन्फो एज जैसे हो गई कंपनी है, जस्ट डायल हो गई, ये सब प्लेटफॉर्म कंपनीज है। तो ये है, यहाँ पर भी Tata Communication का काम है। Manage service 11.5 percent, enterprise mobility 6 billion mobile subscription 2025 तक होने की बात है। इंटरनेट ऑफ थिंग्स जो है वहाँ पर 79.4 ZB डेटा का जनरेशन होगा। क्लाउड कंप्यूटिंग 28 परसेंट जो है आईटी स्पेंडिंग जो है वो शिफ्ट होगी क्लाउड में 2022 में, तो ये बहुत बड़ा अमाउंट है। हाइब्रिड एसडीएन, साइबर सिक्योरिटी को लेकर भी बहुत ज्यादा काम होने वाला है। 41.2 परसेंट ग्रोथ जो होगा वो क्लाउड सिक्योरिटी पर होगा, वहाँ पर खर्चा होने वाला है। साइबर सिक्योरिटी ये सही वर्ड है, साइबर सिक्योरिटी में यहाँ पर खर्चा होगा। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तो 37 परसेंट ऑर्गेनाइजेशन जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को अपनाएँगे। और इन सब चीजों में टाटा जो है, Tata Communication यहाँ पर एक मुख्य भूमिका दोस्तों निभाने वाला है। आप देख सकते हैं ये सब जो है ग्रोथ के जो टारगेट्स है, आप मोबिलिटी आईओटी में देख सकते हैं 3.9 परसेंट दो से 22 के बीच में ग्रोथ है। फिर कोलैबोरेशन में 12.2 परसेंट, फिर वॉइस यहाँ पर घट रहा है, दिख रहा है। नेट फाउंड्री 25 परसेंट से ऊपर का ग्रोथ है। फिर नेक्स्ट जनरेशन कनेक्टिविटी में थोड़ा सा ग्रोथ है। क्लाउड बेस्ड सिक्योरिटीज में भी यहाँ पर ग्रोथ जो है है। और देखिए इन्होंने बहुत ही क्लियरली लिखा है, ये उनकी डायरेक्ट प्रेजेंटेशन ही है। While all areas of our portfolio are expected to grow, six key pillars are have been in, identified to significantly contribute to our growth and revenue. तो ये छहों चीजें हैं, ये जो इंडस्ट्री ग्रो करेगी तो इन सब चीजों में ग्रोथ की अच्छी खासी उम्मीद फ्यूचर के लिए मिल सकती है दोस्तों। अब अगर हम बात करते हैं सिर्फ Tata Communication के लिए, एच डी एफ सी ने ले लिया है, हमने ये भी जान लिया कि फ्यूचर की टेक्नोलॉजीज है, लेकिन रिस्क को भी समझना बहुत जरूरी है। ये इंटरनेशनल लेवल पर काम करती है, लेकिन अभी भी कंपनी ने जो कंसिस्टेंट ग्रोथ नहीं दिया हुआ है। कंसिस्टेंट ग्रोथ का मतलब सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ कंसिस्टेंटली अभी भी नहीं आ रहे हैं। भविष्य में ऐसी उम्मीद है कि ये सब ग्रोथ आएँगे, पहली बात। और दूसरी बात है, कंपनी का अभी भी बहुत ज्यादा डेट है, तो ऐसा नहीं है कि हम एक डेट फ्री कंपनी को यहाँ पर खरीद रहे हैं दोस्तों। तो इस चीज को आपको ध्यान में रखना है। भले ही जो, जो भी बिजनेस है इनका फ्यूचरिस्टिक बिजनेस है, लॉन्ग टर्म का बिजनेस है, लेकिन जो रिस्क है, रिस्क के भी जो पैरामीटर्स हैं उसको भी हमको समझना है दोस्तों। ये एक ब्रीफ हमने यहाँ पर एनालिसिस किया था Tata Communication के ऊपर। उम्मीद है आपको बेसिक आइडिया आया होगा। आपको कुछ नया भी जानना है तो जरूर कमेंट सेक्शन में बताइए दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा तो जरूर लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ भी आप शेयर कीजिए दोस्तों। और अगर आपने अपने डीमेट अकाउंट अभी भी नहीं खुलवाया है तो नीचे लिंक्स दी हुई है जहां पर आप फ्री में अपना डीमेट और trading account खुलवा सकते हैं दोस्तों। आपने अपना समय दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। Thank you.